अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. Viewers, आज मैं आप लोगों के लिए चार अमेजिंग सी tips लेकर आई हूँ। बहुत ही amazing tips है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी tips पसंद आएंगी। टिप नंबर वन है कि आप एक नॉर्मल सी रस्सी ले लें, पतली रस्सी लीजिएगा और हाफ़ करके दोनों सिरों को मिला लें। और ये देखें, यहाँ से फिर आप नॉट लगाना शुरू करें। इसमें दो या ढाई इंच के गैप से आप इसमें नॉट लगाइएगा। ये देखिए, पूरी रस्सी में भी आप लगा सकती हैं नॉट्स, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ आप लोगों को तीन या चार नॉट्स लगा के दिखाऊंगी। बहुत ही अमेजिंग सी टिप है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये टिप लाजमी पसंद आएगी। बहुत ही यूज़फुल टिप है, आप लोगों को बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। आप लोग एक नॉर्मल सी रस्सी लेकर इसको बना सकती हैं। और महंगी रस्सी क्यों ख़रीदें, तो हम नॉर्मल सी रस्सी से ही बनाएंगे। अभी देखिए, चौथा नॉट मैंने लगा दिया है। अब मैं आपको लोगों को दिखाऊंगी कि मैंने नॉट्स क्यों लगाए थे। इसमें मैं हैंगर को इस तरह से फ़िक्स कर दूंगी। ये देखिए, हैंगर जो है बिल्कुल भी इधर उधर नहीं हिल रहा। तो इस तरह से आप लोग अपने कपड़े हैंगर में हैंग कर सकते हैं, इस तरह से फ़िक्स करके हैंगर को रस्सी में। तो ये देखिए, ये बिल्कुल ना गिरेगा ना हिलेगा अपनी जगह से, क्योंकि हमने नॉट्स इसमें लगा दिए हैं। तो और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि रस्सी ढीली हो जाती है, तो हैंगर में जब हम कपड़े हैंग करते हैं तो वो सारे हैंगर जो है वो बीच में जमा हो जाते हैं। लेकिन इस तरह करने से हैंगर बीच में बिल्कुल नहीं आएंगे और अपनी जगह पे फ़िक्स रहेंगे। ये देखिए, इस तरह से देख है ना, बहुत अमेजिंग सी टिप। ये देखिए कितने अच्छे से ये फ़िक्स हुए हुए हैं। ये देखिए, चलते हैं टिप नंबर टू की तरफ। ये देखिए, एक पुरानी सी जंग लगी कैंची है जो मैं जो कि मैं अपने पास रख लेती हूँ। इससे क्या होता है कि हम ये कैंची ना फेंकें और इसके बहुत अच्छे इस्तेमाल हो सकते हैं। ये देखिए, जालियों में जो बाल फंसे होते हैं हमें बहुत मुश्किल होती है और हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि हम इनको हाथों से इस, निकालें, तो हम ये जंग लगी कैंची से इसको ईज़िली निकाल सकते हैं। और जैसे जो चीज़ ना भी निकले तो हम उसको कट करके भी निकाल सकते हैं। तो ये टिप भी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी ये टिप नंबर टू भी बहुत पसंद आई होगी। चलते हैं टिप नंबर थ्री की तरफ। ये देखिए, हमारे घरों में ऐसे दरवाज़े होते हैं जिसमें सिर्फ एक साइड से कुंडी और हैंडल लगा होता है, दूसरी साइड से ना कुंडी होती है ना हैंडल होता है। ये देखिए, अगर हम उस साइड पे जाएंगे तो ये दरवाज़ा हम नहीं बंद कर सकेंगे खींच के। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आपके घर में कोई भी डोरी होगी, ये मैंने अपने बेटे के पजामे से ये डोरी निकाली थी और इसको मैंने देखिए डबल करके मैंने इसमें इसको बांध लिया है। और ये देखिए, अब जब मैं दूसरी साइड पे जाऊंगी तो इसको हाथ से पकड़ के बाहर से खींच लूँगी तो ये टाइटली बंद हो जाएगा और हवा से भी ये नहीं खुलेगा।
चलते हैं टिप नंबर फोर की तरफ। ये देखिए, हमारे दरवाज़ों में अगर हैंगर ना हो कपड़े हैंग करने के लिए तो ये देखिए स्क्रू लगे होते हैं, तो बाज़ औक़ात इन स्क्रू पर जंग आ जाता है जो कि कपड़ों पर भी जंग लग जाता है। तो आप क्या करें कि आपके घर में नेल पॉलिश तो होगी, तो आप ए, कोई भी नेल पॉलिश या ट्रांसपेरेंट कलर या दरवाज़े की मैचिंग कलर ले लें। मैंने रेड कलर में लिया है। तो ये देखिए अच्छे से इसको इस पर अप्लाई कर दें स्क्रू पर। ये देखिए मैं भी जैसे अप्लाई करूँ ऐसे अप्लाई कर दे, अच्छे से इस पर कोटिंग कर ले इसकी। और इसके बाद जब ये सूख जाए तो आप इजीली कोई भी चीज़ इस पर टावल या कोई भी कपड़ा हैंग कर सकते हो। तो इस तरह से आपके उस कपड़े या टावल पर जंग नहीं आएगा। और कोई भी ऐसी दूसरी चीज़ जहाँ जंग लग रहा हो तो आप उस पर भी नेल पॉलिश अप्लाई कर सकते हो। इस तरह से वो भी जंग से महफूज हो जाएगा। ये देखिए जैसे कि मैंने इस पर अप्लाई किया है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा।